Hello my dear students, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलिए बच्चो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं क्योंकि यहाँ पर होगी सिर्फ और सिर्फ मुद्दे की बात बच्चो शुरुआत करते हैं कोशन नमबर फोर से तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं इस कोशन का मतलब क्या है देखे आपको यहाँ पर बनाना है सिर्फ और मेजरमेंट भी आपको गिविन है हाइट कितनी होनी चाहिए बन मीटर और बेस डायमेटर भी आपको गिविन है 140 सेंटिमीटर और किस चीज से बनाना है मैटल शीट से और आपको यही बताना है कि हाउ मेनी स्क्वेर मीटर और शीट और रिक्वाइड फॉर दी सेम यानि कि इस क्लोज सिलेंडरिकल टैंक को बनाने के लिए कितना शीट आपको रिक्वाइड होगा तो बच्चो आपको कोशिन का मतलब समझ में आ गया होगा इसका सिंपल सा मतलब है कि सिलेंडर आपको बनाना है यहाँ पर हमने मान लिया कि जो सिलेंडर आपको बनाना था वो हमने यहाँ पर अज्यूम कर लिया तो बच्चो जो भी मिजरमेंट आपको गिविन है हमने उसको यहाँ पर मेंशन कर दिया हाइट है आपकी वन मीटर और डायमीटर है 140 सेंटी मिटर तो आप आसानी से रेडियास कैलकुलेट कर सकते हैं रेडियास आपकी हो जाएगी डायमीटर इस जिवाड़ेट बाइ 2 तो यहाँ पर दियास दिवाड़ेट बाइ 2 यू विल गेट 70 सेंटी मिटर तो आप इसको मिटर में कनवार्ट कर लेंगे ओके तो इसके लिए आप इसको 100 से डिवाइट कर देंगे और यू विल गेट इन मिटर यहाँ जीरो पॉइं सेवन मीटर तो बच्चो अब हमें निकालना है कि इस क्लोज स्लेंडिकल टैंक को बनाने के लिए कितनी शीट की जरूरत पड़ेगी तो बेसिकली जो आपका टॉप है और बॉटम है लेट से मैं यहाँ पर इसको ड्रॉ कर लेता हूं तो आपका यह बन जाएगा बॉटम और यह आपका मिडल पार्ट है जिसको हम बोलते हैं लेटरल सर्फेस एरिया ओके तो इसका एरिया इसका एरिया और जो आपका बॉटम है इन तीनों का एरिया आप एड़ कर देंगे तो आपके पास जो टोटल सर्फेस एरिया आता है वही आपको निकालना है और वही आप कहोगा sheet required क्योंकि यह जो आपका cylindrical tank है यह आपका बना है metal sheet से ओके इसका simple सा मतलब है इन तीनों का area आपको add करके आपको total surface area ही निकालना है तो हम यहाँ पर लिख लेंगे area of sheet required is equal to total surface area of tank ओके यही आपको calculate करना है तो बच्चो total surface area का जो formula है वो आपको याद होना चाहिए वो होता है 2 pi r r plus h okay simply आपको values को यहाँ पर put करना है r का value आप रखेंगे 0.7 meter और यहाँ पर जो h का value है वो रखेंगे आप 1 meter तो चलिए यहाँ पर हम values को put कर देते है 22 by 7 into r r का value है आपके पास 0.7 0.7 plus 1 इसके बाद आप इसको solve कर लेंगे solve करने के लिए आप क्या करेंगे देखिए इस decimal point को आप हटा देंगे तो नीचे आपका आजाएगा 10 और इस 7 से यह 7 आपका cancel out हो यहाँ पर इसको multiply कर देंगे तो आपका यहाँ पर आएगा 44 और 44 divided by 10 ओके आपके पास आजाएगा यहाँ पर 4.4 और आपका multiply में क्या रहेगा देखिए add कर दिजे इसको यह आजाएगा आपका 1.7 और यहाँ पर आप इसको area of sheet required तो बच्चो यह वो total surface area है जिसका आपका यह cylinder यहाँ पर बना हुआ है इस metal sheet का जिसके बारे में आपसे यहाँ पर पूछा गया है how many square meters of the sheet are required for the same that means यह आपका answer होगा अब बात करते हैं question number 5 की the total surface area of a hollow cylinder which is open from both sides is 4620 square centimeter area of base ring is 115.5 square centimeter and height 7 centimeter find the thickness of the cylinder तो बच्चो इस question को understand करने से पहले हम बात कर लेते हैं hollow cylinder के concept की देखे अगर हम इसको define करते हैं तो कुछ इस तरीके से हम define करेंगे a solid bounded by two coaxial cylinders of the same height and different radii is called a hollow cylinder इसका simple सा मतलब है एक ऐसा cylinder जो अंदर से खाली होगा यानि की दो coaxial cylinders होंगे जो अंदर वाला आप देख सकते हैं cylinder इसकी जो radius है वो हम small r से denote करेंगे और जो बड़ा वाला cylinder है outer वाला उसकी जो r होगी यानि की radius होगी उसको हम capital r से denote करेंगे अगर हम बात करें hollow cylinder के examples की तो आपने iron pipes देखे होंगे rubber tubes देखी होंगी या फिर घर में आपने आमतोर पर देखा होगा rubber pipes जिसमें से पानी आता जाता है तो आपका rubber pipe कुछ इस टाइब का होता है जिसे हम कहते हैं hollow cylinder और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है आपकी thickness इस hollow cylinder की देखे यहाँ पर भी आप देख सकते हैं यह है thickness तो यह आपकी होगी thickness of the hollow cylinder बच्चों अगर हम बात करें इसके area की यानि कि जो base है इसका area क्या होगा covered surface area क्या होगा और total surface area क्या होगा तो देखिए अगर हम बात करें base surface area की तो आप देख सकते हैं यह जो आपका outer वाला surface है इसका जो area होगा वो कितना होगा pi r square क्योंकि इसकी जो radius है वो आपकी capital r है और जो छोटा वाला आपका यहाँ पर circle है या फिर base है इसका जो area होगा वो कितना होगा वो होगा आपका pi r square लेकिन इस r को आप small r से denote करोगे और जो आपका outer वाला है यानि external वाला है इसको आप capital r से denote करोगे तो बच्चों अगर आपको निकालना है base surface area तो उसके लिए आप क्या करेंगे simply आपने जो आपका external base surface area है उसमें से आप minus कर देंगे internal वाला यानि कि आप इस तरीके से उसको लिख सकते हैं अब देखिए pi आपका common आ जाएगा और आप इसको लिख सकते हैं r square minus small r square और इसी बात को मैंने देखिए यहाँ पर लिखा है ओके आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर हम बात करें cut surface area की तो उसमें आपको top और bottom का base area नहीं लेना है आपको simply external surface area लेना है और internal surface area लेना है दोनों को आपको add कर देना है तो देखिए अगर आप external लेते हैं तो उसमें आपका radius होगा वो आपका capital r होगा और जब आप internal surface area लेंगे तो उसमें आपका small r होगा त तो आप यहाँ पर capital R लिखेंगे उसके बाद internal surface area के लिए आपको लिखना पड़ेगा 2 pi small r h इसके बाद आप इन दोनों को add कर देंगे आपके पास देखिए 2 pi h जो होगा क्योंकि height आपकी same होगी तो आप यहाँ पर इसको common ले लेंगे तो यह आपका हो जाएगा cut surface area अगर हम बात करें total surface area की तो total surface area के लिए आपको cut surface area लेना पड़ता है plus top and bottom का area लेना पड़ता है तो यह आपका cut surface area है जिसको हम already find कर चुके हैं इसके बाद आपको देखिए top और bottom का area add करना पड़ेगा अब माल लो कि यह आपका bottom का area है और इसमें आपको top का area add करना है तो top का area भी आपका same होगा that means pi r square minus small r square अब इन दोनों का आप add कर लीजिए तो add करने के बाद आपके पास आ जाएगा 2 pi r square minus r square इसी बात को मैंने यहाँ पर लिखा है तो यह आपका होगा total surface area of the hollow cylinder तो बच्चो यह आपके बहुत important formulas है आपको यह याद होने चाहिए जब भी बात होगी hollow cylinder की तो आपको यह हमेशा याद होने चाहिए तो चलिए अब लॉट कर आते हैं अपने question पर I hope आपको यह concept समझ में आ गय होगा कि hollow cylinder क्या होता है तो यहाँ पर देखिए आपको given है total surface area of the hollow cylinder which is 4620 cm square आपको height भी given है 7 cm और साथ में area of base ring भी आपको given है 115.5 cm square अब आपको निकालना है thickness of the cylinder देखिए thickness निकालने का क्या मतलब है अब इस center से और यहाँ तक का जो distance है वो कितना है capital R अब नीचे देखिए इस center से लेकि यहाँ तक का जो distance है वो कितना है small r अगर मुझे यह distance निकालना है यानि की जो thickness निकालनी है तो यह कैसे निकलेगी अगर capital R में से small r में minus कर दूँ, आप यहाँ पर देखिए नीचे, यहाँ से लेके और यहाँ तक का जो distance है यानि कि यह जो distance है, ओके यह आपका capital R है अगर capital R में से मैं small r minus कर दूँ तो आपके पास क्या निकल के आ जाएगा thickness of the hollow cylinder है ना, तो आप यहाँ पर लिख देंगे thickness, ओके, तो आपको निकालना क्या है capital R minus small r ही निकालना है तो चलिए इसको solve करना start करते हैं जो आपकी outer radii ही है इसको हमने मान रखा है capital R और जो आपकी inner radii ही है इसको हमने मान लिया है small r, ओके, अब आप जानते हैं area of base ring होता है देखे, हमने क्या बड़ा था pi r square minus pi r square is equal to 115.5 यह आपको given है ओके, जो आपका area होता है base ring का, वो कितना होता है आप इसको simplify करके इस तरीके से भी लिख सकते हैं r square minus small r square is equal to 115.5 तो बच्चो इसका answer निकालने के लिए, simply आपको जो formulas है, उसमें थोड़ा सा manipulation करना है, और आप आसानी से r minus r निकाल सकते हैं, तो इसको हम माल लेते हैं equation number 1 अब देखे, आपको total surface area भी given है, तो इसका जो formula होता है उसके बराबर आप इस value को रख लेंगे, तो बच्चो आप इसको लिखेंगे, total surface area को 2 pi h capital r plus small r, यह आपका है cut surface area, इसके बाद आपको top और bottom का area लेना है, तो उसके लिए आप क्या करेंगे 2 pi r square minus r square, यह आपका top और bottom का area है, ओके is equal to, देखे, यह value आपको given है, total surface area की 4620 अब बच्चो मेरी बात को ध्यान से समझना देखे, आप यहाँ पर देखे, pi r square minus r square का जो value है वो आपको यहाँ पर given है ओके, 115.5 तो इसको यहाँ पर आप put कर देंगे 2 pi h r plus r plus 2 into आप simply 115.5 यहाँ पर रख देंगे इसके बाद आप h का value भी रख देंगे तो आप यहाँ पर h का value place कर दें 2 pi into 7 r plus r यह आपका निकल क्या जाएगा 4, 3, 8, 9 अब देखिए इसको भी आप solve कर लें यह आपका 14 हो जाएगा आप 14 आप यहाँ पर इसको डिवाइड कर दें pi r plus r is equal to 4, 3, 8, 9 divided by 14 तो आपके पास यह निकल क्या आजाएगा 3, 1, 3, 0, 5 so this is your equation number 2 बच्चों आप मेरी बात को ध्यान से समझना a square minus b square आपको पता है क्या होता है a minus b into a plus b तो इस formula को यूज करके इस identity को यूज करके आपको यहाँ पर solve करना है किस तरीके से करेंगे आप यहाँ पर इस equation number 1 को use करेंगे आप देखिए r square minus r square तो इसको आप लिख सकते हैं r minus r r plus r is equal to 115.5 अब बच्चो आप याद कीजिए कि आपकी equation number 2 क्या थी equation number 2 थी आपकी pi r plus r is equal to 313.5 तो यह थी आपकी equation number 2 अगर हम यहाँ पर pi r plus r का value क्या रख देंगे 313.5 अगर रख दें इस equation के अंदर तो आपके पास r minus r का value निकल के आ जाएगा और यही value आपको चाहिए यानि कि आपको thickness निकालना है तो r minus r का value आपके पास आ जाएगा तो चलिए अब इस value को put कर देते हैं और निकाल लेते हैं r minus r का value तो यहाँ पर आपके पास r minus r into pi r plus r is equal to 115.5 ठीक है तो यहाँ पर आपको इसका value रखना है देखो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा इसको simplify कर लिया है so that कि आपको समझ में आ जाए कि हमने इसका value इसी equation में रखा है और इसको इसी तरीके से मैंने यहाँ पर लिख लिया जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है तो आपको r minus r का जो value है वो कितना आ जाएगा देखिए 313.5 यह value इसका था ओके तो 115.5 तो बच्चो फाइनली आप निकाल लेंगे r minus r का value यानि की thickness of the hollow cylinder तो यह आपका आजाएगा 115.5 divided by 313.5 is equal to 7 by 19 आप इसको simplify कर लेंगे तो आपके पास आजाएगा 0.3684 centimeter so this is the answer for this problem आपके पास आपके पास आपके हाँ